हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। साइंस की लास्ट क्लास में मैंने आपको पौधे के भागों का रूपांतरण कराया था, जिसके अंतर्गत मैंने आपको जड़ का रूपांतरण, तने का रूपांतरण और पत्ती का जो रूपांतरण है वो करा दिया था कि किस प्रकार से जड़, तना और जो पत्ती हैं वो रूपांतरित होते हैं और किस कारण से इनका रूप बदलता है। इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, लास्ट टू ईयर से यहाँ से क्वेश्चन आपका दो नंबर का बन रहा है, तो इसको अच्छे से तैयार कर लो। आज मैं आपका साइंस में नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रही हूँ, जो है पौधों में प्रजनन। चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि प्रजनन क्या होता है। तो प्रजनन का मतलब होता है कि अपने ही जैसे नए जीव को उत्पन्न करना, यही क्रिया कहलाती है प्रजनन। चाहे वो जीव जंतु हो या पेड़ पौधे हों, वो अपने ही जैसे हूबहू अपने ही जैसे नए जीव की उत्पत्ति करते हैं, यही प्रोसेस कहलाती है प्रजनन। प्रजनन की क्रिया किसमें होती है? तो जितनी भी सजीव वस्तुएँ हैं उन सभी में प्रजनन होता है, और जितनी भी निर्जीव वस्तुएँ हैं क्या उनमें प्रजनन होगा? तो उनमें प्रजनन नहीं होता। क्लियर? आते हैं पौधों में प्रजनन। तो पौधों में प्रजनन क्या होगा कि पौधों के द्वारा अपने ही जैसे नए पौधे को उत्पन्न करना ही प्रजनन कहलाता है। ये पौधों में प्रजनन कहलाएगा। पौधों में प्रजनन कितने प्रकार से होता है? तो पौधों में प्रजनन जो है वो तीन प्रकार से होता है। कौन-कौन से तीन प्रकार हैं? लैंगिक प्रजनन, अलैंगिक प्रजनन और वर्धी या कायिक प्रजनन। लैंगिक प्रजनन को बोलते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अलैंगिक को एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और वर्धी प्रजनन या कायिक प्रजनन को बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन या फिर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। लैंगिक प्रजनन में क्या होता है? नर युग्मक और मादा युग्मक की आवश्यकता होती है। अलैंगिक प्रजनन में क्या होगा कि जो भी जनक है उसी की कोशिकाएँ जो हैं वो विघटित हो जाती हैं, यानी कि उसी के किसी न किसी अंग से ही नए जीव की उत्पत्ति हो जाती है। और वर्धी या कायिक प्रजनन में क्या होता है कि पौधे के जो कायिक भाग हैं, कौन-कौन से? जड़, तना और पत्ती, इनके प्रयोग से हम प्रजनन कराते हैं। यानी कि इनका कोई भी जो भाग है, जड़, तना या पत्ती को काट के भूमि में लगा दिया और वहाँ से नए पौधे की उत्पत्ति हो जाती है। जैसे गुलाब में आपने देखा होगा कलम लगाई जाती है, वो आता है वर्धी प्रजनन में। यहाँ पर पुष्प का उपयोग नहीं करते हैं क्योंकि पुष्प जो है इसमें पौधे के प्रजनन अंग पाए जाते हैं, नर और मादा, ठीक है, दोनों जनन अंग पाए जाते हैं। और जब दोनों नर युग्मक और मादा युग्मक वहाँ पर मिलेंगे और जब उनका फर्टिलाइजेशन होगा तो ये प्रोसेस आएगी लैंगिक प्रजनन में। इसलिए जो पुष्प है ना वो पार्टिसिपेट करता है लैंगिक प्रजनन में। आइएगा, पुष्प होता क्या है? तो पुष्प क्या है? पौधे का सर्वाधिक आकर्षक और सुगंधित भाग है और यह कलरफुल यानी कि रंगीन होता है। पुष्प की सुगंध और उसके कलर की वजह से ही हम उसकी तरफ आकर्षित होते भी हैं। पुष्प में ही पौधे के जनन अंग पाए जाते हैं, चाहे वो नर जनन अंग हो या फिर मादा जनन अंग हो। आते हैं पुष्प के भाग पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। देखिए सोलह, सत्रह, उन्नीस, बाईस में लगातार ये क्वेश्चन पूछा गया है। पुष्प जो है वो वास्तव में पत्तियों का ही रूपांतरित भाग है, यानी कि रूपांतरण है। और पुष्प के चार भाग मुख्य हैं, कौन-कौन से? बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जायांग। पुमंग जो है वो नर जनन अंग को रिप्रेजेंट करेगा और जायांग जो है वो मादा जनन अंग को प्रदर्शित करता है। बाह्य दलपुंज क्या होता है? तो एक पुष्प में आपने नीचे हरी हरी सी कुछ पतली पतली सी संरचनाएं देखी होंगी, जो जैसे कली जब होती है ना तो कली पूरी हरे रंग से ढकी होती है ना, हर, हरे रंग की संरचना से, वही संरचना जो है वो कहलाती है बाह्य दलपुंज। तो ये दोनों ही जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पर छोटे छोटे से, ये क्या है? बाह्य दलपुंज है। इसके बाद सभी पुष्पों में क्या होती हैं, कुछ कलरफुल सी पेटल्स दिखती हैं जिनको हम पंखुड़ियाँ बोलते हैं। जैसे सूरजमुखी में क्या है, पीले रंग की है, गुलाब में लाल या गुलाबी रंग की होती है, सफ़ेद रंग की होती है। तो यही जो हैं यही कहलाती हैं क्या, दलपुंज। क्लियर है? पुमंग क्या होता है? तो पुमंग होता है नर जनन अंग। यहाँ पर इस चित्र में आपको ये छोटी-छोटी जो पतली पतली सी संरचनाएं दिख रही हैं, यही सब क्या हैं, ये सब की सब पुमंग हैं। और बीच में आपको ये जो हिस्सा दिख रहा है ये मादा जनन अंग है, इसी को हम बोलते हैं जायांग। आ गया समझ में? अभी हम इन सभी अंगों को डिटेल में देखेंगे। आते हैं हम सबसे पहले बाह्य दलपुंज पर कि बाह्य दलपुंज क्या होता है, जिसको कैलेक्स बोला जाता है। ये हरे पत्ते जैसा भाग है और फूल खिलने से पूर्व उसके आंतरिक अंगों की रक्षा करता है। आपने कली देखी होगी, ये कली पूरी की पूरी किससे ढकी होती है? इस हरे रंग की संरचना से, ये दिख रही है ना, यही। और उसके बाद जब वो धीरे-धीरे खिलती है तब उसमें से दलपुंज बाहर निकलते हैं, तो यही कहलाता है बाह्य दलपुंज। और इसकी एक इकाई जो है वो कहलाती है बाह्य दल। इसके बाद आएंगे दलपुंज यानी कि कोरोला। यह परागण के लिए कीटों को आकर्षित करता है। यह सुगंधित भी होता है, आपको दिख रहा होगा जैसे यहाँ पे हिबिस्कस का जो फ्लावर है वो मैंने लिया है, और इसमें आपको जो रेड कलर वाला दिख रहा है ना, ये पूरा का पूरा ये क्या है, ये दलपुंज है।
ठीक है, और दलपुंज में ही क्या होते हैं, दलपुंज के अंदर ही मादा और जनन, मादा और नर जनन अंग होते हैं, यानी कि पुमंग और आपके जायांग होंगे। उनकी एक एक इकाई कहलाती है पुंकेसर और अंडप। तो इनकी ये जो है रक्षा करते हैं। कौन? दलपुंज। ठीक है, कलरफुल जैसे आपने हिबिस्कस में रेड कलर का है, सनफ्लावर में कैसा होगा, येलो कलर का होगा, तो सभी जो पुष्प हैं उनमें अलग अलग कलर के होते हैं। और इसकी एक इकाई कहलाएगी दल। इसके बाद आएंगे पुमंग क्या होता है, तो पुमंग के अंदर दो या दो से अधिक धागे के आकार के भाग होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था, एक यहाँ पर मैंने ड्रॉ किया हुआ है, इसी को हम बोलते हैं पुंकेसर। एक भाग को क्या बोलते हैं? पुंकेसर। पुमंग की इकाई ही पुंकेसर कहलाती है। ठीक है, आपसे पूछा जाए कि पुष्प का नर जनन अंग कौन सा है, तो आप लिखेंगे पुंकेसर। ठीक है, यह पुष्प का नर जनन अंग है, जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है चित्र में। इसमें जो ऊपर का भाग है इसको हम बोलते हैं परागकोश, और जी नीचे जो आपको धागे जैसी संरचना दिख रही है इसको तंतु या फिर पुतंतु बोलते हैं। ठीक है, और परागकोश और पुतंतु दोनों मिलकर ही क्या कहलाते हैं, पुंकेसर कहलाते हैं। ये दोनों यानी कि दोनों भाग जब मिल जाएगा तो बन जाता है पुंकेसर। परागकोश में छोटे-छोटे कण पाए जाते हैं जिनको हम बोलते हैं पराग कण, और इन पराग कणों के अंदर ही क्या होते हैं, नर युग्मक मौजूद होते हैं। ठीक है, इसीलिए आपका जो पौधे का जो नर भाग है वो कौन सा है, पुंकेसर है। समझ में आ गया? पुंकेसर के ऊपर क्या होता है, परागकोश, नीचे धागे जैसी संरचना कहलाती है पुंतंतु, दोनों मिलते हैं तो पुंकेसर बन जाएगा। परागकोश में क्या होते हैं, छोटे-छोटे कण होते हैं, येलो जैसे, जैसे आपने देखा होगा हिबिस्कस या उसमें सरसों में देखना, ऊपर अगर इसकी उंगली लगाएंगे तो येलो येलो से जो कण हैं छोटे-छोटे आपके हाथ में लग जाते हैं, बहुत हल्के कण होते हैं, यही परागकण कहलाते हैं और इसी में नर युग्मक होते हैं। ठीक है, पुंकेसर का ऊपरी जो भाग है वो कहलाता है परागकोश, और यही क्या उत्पन्न करता है, परागकण उत्पन्न करता है। 2018 में पुष्प का नर जनन अंग पूछा गया था। अब आते हैं पुष्प के मादा जनन अंग पर। यह जायांग जो है यह पुष्प का मादा जनन अंग है और इसकी एक इकाई अंडप कहलाती है। तो आप अगर आपसे पूछा जाए कि पुष्प का मादा जनन अंग लिखिए तो आप अंडप लिख सकते हो। अंडप की संरचना कुछ आपको यहाँ पर इस प्रकार से दिख भी रही होगी। अंडप में ऊपर का जो भाग होता है, अब दिख रहा होगा सभी को, अंडप में ऊपर का जो भाग है ये वाला, ये कहलाता है स्टिग्मा यानी कि वर्तिकाग्र। जो पराग कण हैं वो कहीं ना कहीं इसी पर आकर के गिरते हैं। इसके बाद ये जो लंबी लंबी संरचना जा रही है ये कहलाती है वर्तिका। इससे होते हुए जो पराग कण हैं वो कहाँ जाएंगे, सीधे अंदर यानी कि अंडाशय में। और ये जो भाग दिख रहा है ये कहलाता है अंडाशय। तो जो अंडप और ये पूरा भाग क्या कहलाएगा, अंडप।
आ गया समझ में? ऊपर का भाग है वर्तिकाग्र, ये लंबी संरचना जो जा रही है ये कहलाती है वर्तिका, और ये जो गोल आपको पार्ट दिख रहा है ये कहलाता है अंडाशय। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट आएंगे अंडप के तीन भाग हैं, कौन कौन से? वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय, जो मैंने आपको बता दिए। इसके बाद आता है एकलिंगी पुष्प और द्विलिंगी पुष्प। एकलिंगी पुष्प क्या होता है? तो इसमें ऐसे पुष्प आते हैं जिसमें एक पुष्प में एक ही भाग होगा, यानी कि एक पुष्प में नर भाग होगा और एक पुष्प में मादा, यानी कि एक पुष्प के अंतर्गत नर जनन अंग होंगे और दूसरे पुष्प में मादा जनन अंग होंगे। तो ऐसे पुष्प कहलाते हैं एकलिंगी पुष्प। एक मीन्स एक, लिंग मीन्स लिंग, यानी कि एक पुष्प में एक ही जनन अंग होगा। इसके एग्जाम्पल हैं आपके पपीता और तरबूज। द्विलिंगी पुष्प क्या होते हैं? तो ऐसा पुष्प जिसमें नर और मादा दोनों जनन अंग एक ही पुष्प के अंतर्गत होंगे तो वो कहलाते हैं द्विलिंगी पुष्प। इसके एग्जाम्पल हैं गुड़हल और सरसों। ठीक है, यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया था, पुष्प के भागों का नामांकित चित्र बनाइएगा। तो इस प्रकार से उम्मीद है आप बना लेंगे। नीचे जो हरे रंग की संरचना है ये कहलाती है बाह्य दल। ठीक है, ये येलो येलो दिख रही होगी, ये आपकी क्या है? दलपुंज है। बीच में पतली पतली जो संरचना है वो पुंकेसर है। पुंकेसर का ऊपरी भाग परागकोश दर्शाया है और नीचे का भाग पुंतंतु दर्शाया हुआ है। ठीक है, उसको मैंने अलग से भी यहाँ पर बना दिया था। और जायांग भाग ये है जिसमें ऊपर वर्तिकाग्र होती है, फिर इसके बाद लंबा भाग वर्तिका और गोल गोल जो हिस्सा था वो कहलाता है अंडाशय। तो इस प्रकार से आप इसको बना दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं लैंगिक प्रजनन पर कि ये किस प्रकार से होगा। ठीक है, लैंगिक प्रजनन में क्या होता है कि जनक पौधे के द्वारा अपनी लैंगिक कोशिकाओं का प्रयोग करके नए पौधों को जन्म देने की जो प्रक्रिया है वो कहलाती है लैंगिक प्रजनन। ठीक है, इसके चरण देखिएगा, चरण क्या है? तो मैं यहाँ पर देखिए आपको नर भाग यानी कि नर जनन अंग और मादा जनन अंग पता चल चुके हैं पुष्प के। पुष्प का नर भाग पुंकेसर कहलाता है और यह नर युग्मक बनाने में मदद करता है, जो कि कहाँ उपस्थित होते हैं? परागकण में। कुछ ऐसी संरचना थी और यहाँ पर एक ऐसी संरचना थी, यहाँ पर छोटे छोटे कण होते हैं जिनको क्या बोलते हैं? परागकण बोलते हैं। इसके बाद आए थे पुष्प का मादा भाग क्या कहलाता है? अंडप, और यह मादा युग्मक बनाने में मदद करता है। जो कहाँ रह, जो मादा युग्मक हैं वो कहाँ मौजूद होते हैं? तो ये बीजांड में पाए जाते हैं। परागकण परागकोश पर होते हैं और मादा युग्मक यानी कि आपके फीमेल गैमीट बोलते हैं इनको, ये कहाँ होते हैं? तो ये बीजांड में होते हैं।
अब इन दोनों का जब मेल होगा, उसके बाद फर्टिलाइजेशन होगा और उसके बाद आपका जो जाइगोट है वो बनेगा। इसीलिए मैंने इसको समझाया। अब यहाँ से प्रक्रिया शुरू होगी। नर युग्मक मादा युग्मक से निषेचन करता है, यानी कि फर्टिलाइजेशन करता है, और निषेचित अंड कोशिकाएँ बीजांड में विकसित होती हैं और बीज का जो निर्माण है वो हो जाता है और अंकुरित होने पर ये बीज जो है वो नए पौधे में विकसित हो जाएगा। बीजांड का नामांकित चित्र पूछा गया था आपसे, तो ये चित्र यहाँ पर देख लीजिएगा, कुछ इस प्रकार से बनाइए। एक ये हिस्सा बनाया छोटा सा और यहाँ से ये लेते हुए इस प्रकार की संरचना ऐसे बना लीजिएगा और ये इस प्रकार से, ठीक है। ये जो आपकी कोशिकाएँ दिख रही हैं यही अंड कोशिकाएँ हैं जिनको हम मादा युग्मक बोलते हैं, ठीक है। ये भा, भाग जो है वो निभाग कहलाता है। ये बीच में क्या है, बीजांडकाय है। यहाँ पर क्या है, भ्रूण कोश हैं और ये बीच में सेंटर में ध्रुवीय कोशिकाएँ पाई जाती हैं। तो इस प्रकार से बहुत ज़्यादा जटिल चित्र मत बनाइए, आपको वैसे ही दिख रहा है इतना कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसको एक शॉर्ट में चित्र जो है आपको इतना टाइम भी वहाँ नहीं मिलेगा, हल्का सा ड्रॉ करना है तो फटाफट से इस प्रकार से ड्रॉ कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं बीज बनने की प्रक्रिया। इसके दो चरण हैं, पहला चरण है परागण और दूसरा है निषेचन, जिसको फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। परागण में क्या होगा कि जो नर युग्मक है जो कहाँ मौजूद है, परागकण में, वो परागकण पहुँचेंगे कहीं ना कहीं मादा भाग पर, उसके बाद जाके निषेचन की क्रिया होगी। तो यहीं पर परागण को देखिएगा, पॉलिनेशन क्या होता है, किसी पुष्प के पराग कणों का उसी पुष्प के या उसी जाति के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँचने की जो क्रिया है वो कहलाती है परागण। जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ से ये देखिएगा, यहाँ से परागकण निकले और एक कीट के माध्यम से कहाँ पहुँच गए, एक दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँच गए। अंडप की जो ऊपर की इकाई थी, वह ऊपर का जो भाग था वो वही क्या था, वर्तिकाग्र था। तो यही यानी कि पराग कणों का निकल करके अंडप तक पहुँचने की जो प्रोसेस, सॉरी वर्तिकाग्र तक पहुँचने की जो प्रोसेस है वही कहलाती है परागण। तो परिभाषा आप किस प्रकार से लिखेंगे कि किसी पुष्प के पराग कणों का उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर या फिर उसी जाति के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँचने की जो क्रिया है वो कहलाती है परागण। परागण के लिए किसकी आवश्यकता होती है, माध्यम की आवश्यकता होती है, जैसे हवा के द्वारा होगा या कीट पतंगों के द्वारा होगा, तो वो आपका ज़रूरी है यहाँ पर, ठीक है। परागण कितने प्रकार का है, परागण दो प्रकार के होते हैं, स्वपरागण और परपरागण। स्वपरागण का तो आपका पार्ट नहीं है, पर परागण जो है उनको फिर से दो भागों में बांटा गया है। पहला है प्राकृतिक और दूसरा है अप्राकृतिक। प्राकृतिक यानी कि प्रकृति के द्वारा होगा और अप्राकृतिक यानी कहीं ना कहीं मनुष्य यहाँ पर योगदान देगा। स्वपरागण क्या होता है? तो जब पुष्प के पराग कोश से पराग कण निकलकर उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचेंगे तो यह क्रिया कहलाएगी स्वपरागण। जैसे कि यहाँ पर देखिए, इस पुष्प से निकले और इसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँच गए तो यही प्रोसेस क्या कहलाएगी? स्वपरागण कहलाएगी। आ गया समझ में? जैसे एक ही पुष्प में क्या होगा? पुंकेसर होगा और उसी पुष्प में क्या होगा? अंडप होगा। तो यहाँ से परागकण निकल के कहाँ पहुँच गए? उसी पुष्प में पहुँच गए वर्तिकाग्र पर। ये क्रिया कहलाती है स्वपरागण। स्वपरागण से क्या लाभ होता है? तो स्वपरागण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती और इसके द्वारा पैतृक गुणों को हम बनाए रख सकते हैं। हानियाँ क्या होंगी? तो स्वपरागण से बने जी बीजों से पौधे दुर्बल होते हैं, ठीक है, कमज़ोर रहेंगे और पौधों में नए लक्षणों का विकास नहीं हो पाता, जो कहीं ना कहीं पर परागण में हो जाएगा। इसके बाद आइएगा पर परागण क्या होता है? तो पर परागण क्या है कि जब किसी पुष्प के परागकण उसी जाति के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँच जाते हैं तो यह क्रिया कहलाती है पर परागण। यहाँ पर देखिए दो फूल हैं एक ही जाति के, और यहाँ से निकले परागकण और कहाँ पहुँचे? दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँच गए। यही क्रिया कहलाएगी पर परागण यानी कि क्रॉस पॉलिनेशन। और इसके लिए माध्यम की आवश्यकता पड़ेगी और इसी आधार पर इसको दो भागों में बांटा है, प्राकृतिक और अप्राकृतिक। प्राकृतिक परागण जो है वो प्रकृति के द्वारा होगा, जिसमें हवा, पानी, छोटे-छोटे कीट पतंग जैसे भंवरा हो गई, मधुमक्खी हो गई, ये योगदान देंगे। ये जब पराग कोश पे बैठे तो इनके पैरों में क्या होते हैं, चिपक जाते हैं परागकण, और ये उड़ कर के गए उसी पौधे के वर्तिकाग्र पर बैठे तो वो वहीं पर छूट जाते। इस प्रकार से जो है वो प्रोसेस चलती है। अप्राकृतिक परागण में क्या होता है कि मनुष्य के द्वारा ये प्रक्रिया संपन्न कराई जाती है। लाभ क्या होगा इससे? तो इससे बीजों की अधिक उन्नत प्रजातियाँ उत्पन्न होती हैं, पौधों में नए लक्षणों का समावेश होता है, इससे जो बीज बनते हैं वो अधिक संख्या में होते हैं और स्वस्थ रहते हैं, ठीक है। और कृत्रिम परागण से रोग प्रतिरोधक क्षमता से युक्त जातियाँ जो हैं वो तैयार की जा सकती हैं। तो ये तो इसके लाभ हो गए, बट हानियाँ भी इसमें होंगी। तो कहीं ना कहीं परागण के लिए पुष्पों को बाह्य साधनों की आवश्यकता पड़ती है, यानी कि बाह्य साधनों पर निर्भर रहना पड़ेगा, जाति की शुद्धता नहीं रह पाती और पौधों को अधिक मात्रा में पराग कणों को उत्पन्न करता करना पड़ेगा। जब बाह्य माध्यम की आवश्यकता हो रही, मनुष्य करवा रहा है, तो परागकण ज़्यादा संख्या में होंगे, तभी वो क्रिया जो है वो संपन्न हो पाएगी। तो इसके लिए पुष्प को ज़्यादा परागकण उत्पन्न करने पड़ेंगे, ठीक है।
तो परागण समझ में आ गया। परागण में होता क्या था कि जो पराग कण हैं, इन पराग कणों को कहाँ से, पराग कोश से निकल करके वर्तिकाग्र पर पहुंचना है, ठीक है। वर्तिकाग्र, बस आपको ये लगाना है कि किसी पुष्प के पराग कण उसी पुष्प या उसी जाति के किसी पुष्प के पराग कोश से निकल करके वर्तिकाग्र पर पहुंच जाते हैं, तो ये क्रिया कहलाती है परागण। दो प्रकार से होती है, एक है स्वपरागण, दूसरा है परपरागण। स्वपरागण में उसी पुष्प में जाना है और परपरागण में उसी जाति के दूसरे पुष्प पे जाना है। इसके बाद की क्रिया, परागण के बाद का स्टेप आता है निषेचन, यानी कि फर्टिलाइजेशन। तो परागण के बाद का चरण है निषेचन। इस प्रक्रिया में पराग कण उप, में उपस्थित जो नर युग्मक हैं बीजांड में उपस्थित मादा युग्मक से मिलते हैं, ठीक है। जब पराग परागकण वर्तिकाग्र पर गिरते हैं तो उसके बाद क्या होते हैं, वो फट जाते हैं और नीचे की ओर विकसित होना शुरू हो जाते हैं और वर्तिकाग्र से होते हुए कहाँ पहुँचते हैं, अंडाशय की ओर बढ़ते हैं और बीजांड में प्रवेश करते हैं। बीजांड में कौन मौजूद होता है, मादा युग्मक। जहाँ पर नर युग्मक क्या होते हैं, मादा युग्मक से मिलते हैं और फर्टिलाइजेशन होता है और कहीं ना कहीं जाइगोट यानी कि जो अंडा है उसका निर्माण होगा, ठीक है। तो अगली लाइन आपकी क्या रहेगी कि यहाँ नर युग्मक मादा युग्मक से मिलकर के युग्मनज यानी कि जाइगोट को बनाते हैं। यहाँ पर देखिएगा एक बार किस प्रकार से रहेगा परागकण, जैसे कि मैं आपको यहीं चित्र में बता देती हूँ, ये पराग कोश है, यहीं से कण कहाँ गिरे होंगे, वर्तिकाग्र पर गिरे, स्टिग्मा पर गिरे और धीरे धीरे क्या होगी, एक ट्यूब सी जो है वो विकसित होने लगेगी और कहाँ जाएगी, ये बीजांड तक जाएगी। बीजांड में क्या होते हैं, फीमेल गैमीट होते हैं जो कि आपको दिख रहे हैं, मादा युग्मक होते हैं। और पराग कणों में क्या होते हैं, पराग कणों में होते हैं नर युग्मक, ठीक है। यहाँ बीजांड में नर युग्मक और मादा युग्मक का मेल होता है यानी कि फर्टिलाइजेशन होता है और उसके बाद क्या बनता है, एक जाइगोट बनता है और धीरे धीरे जो जाइगोट है वो विकसित होता जाएगा और आपका क्या तैयार हो जाएगा, एक बीज तैयार हो जाएगा। समझ में आ गई। ये कार्पल क्या है, कार्पल अंडप है, ये वर्तिकाग्र है, ये वर्तिका है और ये अंडाशय है। क्लियर है। चलिए तो आज इतना ही रखते हैं। बीज जो है इसको हम नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और साथ साथ अलैंगिक प्रजनन और आपका वर्धी प्रजनन। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.